हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। आज के अपने इस वीडियो में हम कर्नाटक हाई कोर्ट के एक ऐतिहासिक फैसले के बारे में बात करने वाले हैं, जो फैसला जुड़ा हुआ है पेंशनर्स के और स्पेशली बैंकों से जुड़ा हुआ है। यानी इस फैसले में ये बताया गया है कि अगर जो लाइफ सर्टिफिकेट है वो पेंशनर्स जमा नहीं कर पाते हैं तो देखिए बैंक को पेंशनर्स के पास जाना होगा, उनका लाइफ सर्टिफिकेट लेना होगा। उसमें कुछ क्या कंडीशन है, किस वजह से ये फैसला दिया गया, ये सारी बातें जानेंगे इस वीडियो में। तो देखिए यहाँ पर उन्होंने बोला पेंशन कोई उपहार नहीं है बल्कि पेंशनर का संवैधानिक अधिकार है। अगर पेंशनर बैंक या sparsh में जाकर जीवन प्रमाण पत्र जमा नहीं करा सकता तो बैंक या sparsh को जाना होगा उनका जीवन प्रमाण पत्र लेने के लिए। तो देखिए क्या है ये पूरा का पूरा फैसला और क्यों दिया गया, जानेंगे इस वीडियो में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। The Karnataka High Court has slapped a fine of rupees one lakh, यानी एक लाख रुपए का फाइन लगाया। उस फाइन में कुछ सेंट्रल गवर्नमेंट के सर्वेंट्स थे एंड कुछ स्टेट गवर्नमेंट ऑफिशियल्स थे। For withholding a 102 year old freedom fighters pension, उन्होंने 102 साल के फ्रीडम फाइटर स्वतंत्रता सेनानी की पेंशन को जो है रोक दिया था। And forcing him to litigate over the matter thrice, और उन्होंने उनको मजबूर किया कि वो तीन बार कोर्ट में केस करें। Along with the fine court has ordered a payment of, यानी देखिए तीन लाख इकहत्तर हजार दो सौ अस्सी रुपये एरियर के रूप में प्लस छः percent interest. The due will have to be paid within two weeks. देखिए कोर्ट ने कहा कि आप इनको एरियर के रूप में तीन लाख इकहत्तर हजार रुपये देंगे और उस पर विद छः परसेंट इंटरेस्ट के साथ में, और वो भी दो हफ्ते के अंदर। अब देखते हैं मामला क्या था। Freedom fighter H Nagabhushan Rao pension under the Gaurav Dhan कह सकते हैं आप स्कीम। ये गौरव धन स्कीम क्या है? एक्चुअली स्वतंत्रता सेनानी के लिए एक पेंशन की स्कीम शुरू की गई थी। Was withheld from first November 2017 to December 24 2018। इस टाइम पीरियड के लिए उनकी पेंशन जो रोकी गई थी। Over non production of mandatory life certificate, कि उन्होंने अपना जीवन प्रमाण पत्र जो मैंडेटरी होता है वो जमा नहीं किया था। ही वाज 97 देन, तब वो उस टाइम पे 97 ईयर्स के थे।
Even after the pension was restored the arrears were not paid despite two high court orders to release the dues. देखिए पेंशन उनकी शुरू कर दी गई लेकिन उनका एरियर उनको नहीं दिया गया, उसके लिए दो बार हाई कोर्ट ने ऑर्डर दिए फिर भी नहीं दिया गया। तो इस चक्कर में उन पर क्या एक, एक लाख का जुर्माना भी यहाँ पर लगाया गया। Justice M Nagaprasanna castigated the officials for apathy and holding the bank concerned responsible for dereliction of duty towards the petitioner. तो देखिए यहाँ पर मैं कुछ केस लेके आया हूँ जो पहले भी इस तरह के जुड़े हुए हैं। ये देखिए 2022 अगस्त का है, पेंशन आस्थगित वेतन है, पेंशन का अधिकार एक संवैधानिक अधिकार, केरल उच्च न्यायालय। उसके बाद Karnataka high court, pension is not a charity but indefeasible right of employees. Pensionary benefits not a bounty और award, getting pensionary benefits a legal right, Andhra Pradesh high court. Right to pension a constitutional right, not bounty to be paid at employee whim, Kerala high court. तो देखिए जितने भी डिसीजन हैं उन सब में ये माना गया कि जो पेंशन है यानी ये कानूनी संवैधानिक अधिकार है पेंशनर का, और ये कोई अवार्ड या उपहार या इनाम नहीं है जो पेंशनर को दिया जा रहा है, जिसमें इतना ज़्यादा यहाँ कह सकते हैं कि लेन देन या प्लस माइनस करने की जरूरत पड़ती है। पेंशन कोई उपहार नहीं है, यह एक सामाजिक आर्थिक न्याय का पैमाना है। तो justice M Nagaprasanna ruled pension is not a bounty, pension एक जो उपहार नहीं है, it is a measure of socio economic justice, यह सो सामाजिक आर्थिक न्याय का मामला है। The reason behind granting of pension is the inability to provide for oneself due to the old age. कि ये पेंशन देने का कुछ मकसद होता है कि भाई ओल्ड एज में आदमी अपनी रिक्वायरमेंट पूरी नहीं कर पाता, अपनी कंडीशन फुलफिल नहीं कर पाता है, तो इस वजह से उनको पेंशन जो है ग्रांट की जाती है। This can be withheld, curtailed और taken away only in accordance with the law. उसको केवल कानून की सहायता से ही कम किया जा सकता है, रोका जा सकता है या उसको समाप्त किया जा सकता है। He further said the officers have displayed apathy towards the petitioner by not taking the life certificate from him, as by then the petitioner was 97 years old and was already a recipient of the pension for a long time. देखिए वो काफ़ी लंबे समय से जो पेंशन ड्रॉ कर रहे थे और बैंक को भी पता था और उन सभी कर्मचारियों को पता था कि वो 97 ईयर्स के हैं, तो उनकी भी रेस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि अगर वो नहीं आ पा रहे हैं, अगर उनको कोई इनेबिलिटी थी आने में, तो देखिए उनको वहाँ पर जाकर उनका लाइफ सर्टिफिकेट लिया जाए।
द जज added the petitioner would be entitled to all the arrears along with the interest as the bank had failed to collect the life certificate from him. देखिए उनको इन सब पैसे का एरियर मिलेगा, इंटरेस्ट के साथ मिलेगा, क्योंकि बैंक फेल हुआ है उनका जीवन प्रमाण पत्र लेने के लिए। The bank ought to have visited the petitioner, bank को पेंशनर के पास जाना था, and collected the life certificate and regulated the pension, उनका सर्टिफिकेट जमा करना था और उनकी पेंशन को वापस शुरू करना था, रेगुलेट करना था। द कोर्ट क्लैरिफाइड, देखिए कोर्ट ने फिर बाद में क्लैरिफाई भी किया that in cases where pensioners are unable to visit the bank for documentation, कि अगर पेंशनर अनेबल होते हैं, असमर्थ होते हैं बैंक जाने में for documentation, it is the duty of the bank officials to visit them. तो ये बैंक ऑफिशियल्स की ड्यूटी है कि उनके पास जाया जाए, उनको विजिट किया जाए, obtain their life certificate and update the details in the bank system, कि उनका जीवन प्रमाण पत्र लिया जाए उनसे और अपने सिस्टम में अपडेट किया जाए ताकि उनकी जो पेंशन है उनको लगातार सुचारू रूप से मिलती रहे। तो देखिए एक बहुत बड़ा फैसला था। इस फैसले में उन सभी पेंशनर्स के लिए राहत है जो देखिए एक एज करने के बाद में उनकी इतनी हिम्मत नहीं होती है कि वो जा पाएँ, किसी को ढूंढते हैं कि कोई सहारा मिल जाए, कोई मुझे बैंक ले जाए, फिर बैंक में भी जाके बोलते हैं ये नहीं लाओ वो लाओ। तो देखिए बहुत सारी प्रॉब्लम, कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। उन सब चीज़ों को देखते हुए एक बहुत अच्छा जजमेंट जिसमें बताया गया कि अगर किसी वजह से पेंशनर जो है अगर ओल्ड एज या ऐसी किसी कंडीशन की वजह से नहीं आ पाता है तो बैंक की रिस्पॉन्सिबिलिटी है उनके पास जाएं, उनसे वो प्रमाण पत्र लें और जमा करें और उनकी पेंशन जो है सुचारू रूप से चालू चरण कर दें। तो देखिए अगर ये जानकारी आपको पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।